Hello everyone, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडियन एक्जिम बैंक की ओर से दोस्तों यहाँ पे मेनेजमेंट ट्रेनी की विकिंसी जो है रिलीज हुई है यहाँ पे आप देख सकते हो 50 मेनेजमेंट ट्रेनी की यहाँ पे भरती की जाएगी permanent job आपकी यहाँ पे होने वाली है दोस्तो सारी information हम यहाँ पे देखेंगे इसके regarding में और थोड़ा सा इसके लिए नीचे स्क्रॉल करेंगे नीचे स्क्रॉल होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं 18 September से form आलरेडी यहाँ पे start हो चुके हैं date आपकी रहेगी October साथ 2024 और जो इसके regarding में जो आपका selection process होता है जैसे online exam आपका लिया जाता है तो देखो यहाँ पे जो written exam आपका होने वाला है इसकी tentative जो यहाँ पे month बताया गया है October 2024 बताया गया है कि October 2024 में आपका जो exam है यहाँ पे conduct कराया जाएगा ओके और form वगेरा आपको online ही apply करना है इसके लिए और इसके लिए जो centers वगेरा होंगे कि कौन सी जगा पर आपका exam लिया जाएगा interview कौन सी जगा पर होगा तो यह centers नीचे दिये गए जैसे मुंबई, कुलकता, पुने, न्यूदहली, ट्रिची, हैदराबाद, लकनव, वरानसी, गुहाटी तो इन जगाओं पर जो है आपका center होने वाला है उसके बाद जो है यहाँ पर depend करता है कि कितने क्या candidate यहाँ पर apply करते हैं उससे साब से यह जो centers हैं यह घट भी सकते हैं ठीक है ना अगर candidates कम होंगे जो कम apply करेंगे हाँ पर तो हो सकता है इनी cities मैंसे किसी जगाँ पर आपका exam लिया जाएगा यह तो confirm है दोस्तो लेकिन कितनी जगाँ पर लिया जाएगा यह फिर वो decide करेंगे अपने हिसाब से ओके examination center might change if sufficient number of candidates are not available थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे नीचे स्क्रॉल होने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तो 50 जैसे मैंने आपको उता है 50 management trainee की total post हैं जिसमें से अंटरजरों के लिए 22 रखी गई है HC के लिए 7, ST के लिए 3, OBC, NCL के लिए 13, EWS वालूं के लिए 5 और PWD वालूं के लिए दो vacancy यहाँ पे management trainee की होने वाली है qualification में अगर हम देखें तो qualification के लिए आप यहाँ पे देख लीजे एक तो आपने graduation किया होना चे full time का 60% marks के साथ दूसरा दोस्तों यहाँ पे जो है post graduation यहाँ पीजी अपने किया होना चे MBA, PG, DBA या PG, DBM, MMS with specialization होनी चे फाइनस में international business या फिर foreign trade में या chatted accountant CA में या फिर जो है यह जो post graduation course है दोस्तों यह minimum 2 साल का होना चे full time duration का 60% marks आपके होने चाहिए with specialization in finance with minimum 60% marks के साथ यानि कि graduation भी मांगी है यहाँ पे इन पोस्टों के लिए और post graduation भी हाँ पे मांगी गई है इसके अलावा दोस्तों जो appearing है यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे candidates who have appeared appearing for the final examination PG में जो या फिर chatted accountancy में जो appearing है जिनका final examination का मालेज रिजल्ट अगेरा अभी तक नहीं आया है to be held during November 2024 and are expecting the result in 2025 मतलब जो आपका exam अगेरा है वो November 2024 में जो है होने वाला है और आप expect कर रहे हो कि आपका result जो है 2025 में आ जाएगा तो भी आप यहाँ पर eligible है apply करने के लिए आपके लिए भी यहाँ पर उनने बता है कि आप यहाँ पर form अगेरा फिल कर सकते हैं बाकी मैंने आपको category wise बता दिया दोस्तों कि जो है कितनी क्या पोस्टें यहाँ पर category wise रखी गई है थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करें तो यहाँ पर age limit भी आप देख सकते हो age यहाँ पर क्या बताई गई है कि जो age है आपकी यह देखी जाएगी जैसे SCST वालों को 33 साल तक age अगर आपकी आती है तो apply कर सकेंगे OBC वालों को यहाँ 31 साल तक अगर आपकी age आती है maximum तो आप apply कर सकते हैं इसी तरह से PWBD, SCST में, PWBD, OBCNCL में, PWBD, Unreserved, EWS तो जो आते हैं 38 साल की age तक apply कर सकते हैं तो यह आप अपनी category wise यहाँ पर चेक कर सकते हैं दोस्तों कि कौन सी category में जो आपकी category है उसमें कितना क्या relaxation दिया गया है दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है कि जो selected candidates है उनको post किया जाएगा किसी भी जगा इंडिया में कहीं पर भी आपको posted किया जा सकता है depending upon the requirement of the bank तो यह bank के requirement के उपर depend करता है आपको कहीं पर भी बेजा जा सकता है therefore only candidates willing to socially यहाँ पे इन्होंने बताया कि वो ही candidate apply करें जो इंडिया में कहीं पर भी जाने के लिए willing होंगे उनको कोई problem नहीं होगी ठीक है इसके अलावा selected candidates में also be transport to offices outside इंडिया with their consent तो यहाँ पे बताया कि जो selected candidates हैं उनको outside मतलब इंडिया से बाहर भी जो offices हैं वहाँ पे जाना पड़ सकता है तो इसलिए आप willing to travel होने जे इसके अलावा जो है यहाँ पे आप दिख सकते management trainee will be absorbed in grade scale junior management as deputy manager after successful completion of the training period for one year in the bank जब एक साल के आपकी training अगेरा जो है वो training period complete हो जाएगा तो monthly stipend 65,000 का दिया जाएगा will be paid during the training period तो 65,000 आपको मिलेगा जब आपकी एक साल तक जो training रहेगी ना training के दोरान आपको 65,000 मिलेगा as a stipend के तोर पर और उसके बाद फिर आपको direct जो है वो deputy manager के post के लिए आपको लिया जाएगा एक साल के बाद देख सकते हैं पर the pay band for deputy management appointed in the service of the bank shall be 48,800 से लेकर और यहाँ पर 25,920 तक आपकी जो salary है फिर यहाँ पर जा सकती है चीक है यानि एक साल तक आप यहाँ पर training period पे रहोगे training के दोरान 65,000 रुपीज आपको मिलेंगे training के बाद आप फिर यहाँ पर पक्के हो जाते हैं permanent एक तरह से आपको post मिलती है उसके बाद फिर आपको अच्छी खासी यहाँ पर salary मिलेगे हर चीज यहाँ पर जो भी benefit अगेरा अलाउंस अगेरा हर चीज यहाँ पर आपको मिल जाएगा दोस्तों यहाँ पर application fees भी अगर आप यहाँ पर जो form है वो फिल करते हैं तो 600 रुपय आपको fees देने पड़ेगी अगर आप यहाँ पर general और OBC से आते हैं और अगर आप SCST, PWD, EWS और female candidates हैं तो आपको only यहाँ पर कितना 100 रुपय पे करना है दोस्तों ठीक है और selection process कैसे होगा यहाँ पर return test लिया जाएगा उसके बाद personal interview होगा और फिर finally आपको यहाँ पर यह post जो है मिलने वाली है ओके इसके अलावा कुछ और important बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर यह जो post हैं इसके लिए सभी candidate apply कर सकते हैं आला और India सभी male भी apply कर सकते हैं female भी यहाँ पर apply कर सकते हैं और written exam जो आपका लिया जाएगा इसमें आप देख लीजए यहाँ पर जो यहाँ पर professional knowledge subject to यहाँ से questions होगे और इसमें देख सकते हैं पर part 1 होगा financial statement यहाँ से 40 marks का पूछा जाएगा part 2 होगा attempt any 6 out of 8 questions 8 questions होगे उसमें से 6 attempt करने होगे आपको 60 marks करेंगे total यहाँ पर 100 marks करेगा दाए गंटे का आपको time दिया जागा है हाँ पर करने के लिए और इसके अलावा दोस्तो final list shall be drawn based on the overall performance of the country written in interview तो final जो list होगी वो निकाली जाएगी और वो इस basis पर निकाली जाएगी क्या आपने interview अपना कैसा दिया है अपने exam में कैसा अच्छा किया है उसी basis पर फिर final जो ह आप list यहाँ पर निकलने वाली है ओप करता हूँ दोस्तो आपको सारी चीज़ें जो है clear हो चुकी होंगी अभी भी आपके पास time है अगर आप apply करना चाहते हैं तो apply कर सकते हैं 7,10,2024 यहाँ पर last date होने वाली है और यहाँ पर दोस्तो modes भी बताएगे कि किस तरीके से आप अपनी fees वगेरा जो है यह pay कर सकते हैं online तो आपको pay करना ही है यहाँ पर modes बताएगे कि कैसे आप pay कर सकते हैं जैसे यहाँ पर इन्हों ने लिखा है कि debit card से कर सकते हो रुपे, visa, mastercard, mistro, credit card, internet, banking, IMP, cash card, mobile wallet यह कुछ यहाँ पर modes हैं जिनके तरू आप अपनी fees जो है यह pay कर सकते हैं, hope करता हूं दोस्तों सारी चीज़ें clear हो चुकी होंगी, so thank you very much